नमस्कार दोस्तों दोस्तों एक बहुत बड़ी न्यूज़ आ रही है जो मतलब छात्र कह सकते हैं, जो मज़दूर कह सकते हैं या कोई टूरिस्ट कह सकते हैं, अगर कोई किसी राज्य में गए हैं घूमने के वजह से या कोई काम करते हैं या कोई पढ़ने के लिए, ऐसे लोग जो वहाँ पे फंसे हुए हैं उनको अब अपने राज्य में आने की अनुमति दी जा रही है। जी हाँ, आपने सही सुना कि अब जो छात्र जो फंसे हुए थे पहले, उनको अब अपने राज्य में लाया जा रहा है। इसके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये था कि अगर कोई आना चाहता है अपने राज्य में तो उसको सबसे पहले अपने को ख्याल रखना पड़ेगा, यानी पूरी तरह से कह सकते हैं कि हेल्थ का ध्यान रखना पड़ेगा, मास्क लगाना पड़ेगा, सैनिटाइज करना पड़ेगा खुद को, और सबसे इम्पोर्टेंट बात कि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन जरूर करना पड़ेगा। अगर कोई एक राज्य से दूसरे राज्य में जाता है तो सबसे पहले वहाँ के जो कह सकते हैं कि ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर जो है उनसे परमिशन लेना पड़ेगा। वो अगर दूसरे राज्य के ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर से बात करते हैं या दूसरे राज्य के किसी प्रभारी से बात करते हैं, ताकि वो जो लोग जिसको ले जा सकें उनको उस राज्य तक छोड़ा जाएगा, उसके बाद से वो राज्य के बस के बात करें कि वो उनको अपने घर तक ले जाया जाएगा। फिलहाल अभी जो ये सुविधा है वो बस के ज़रिए ही की गई है, ट्रेन का चलना अभी मतलब कंफर्म किया गया नहीं है, लेकिन बस के ज़रिए भी अभी पहले दो राज्य आपस में बात किया जाएगा कि वो सहमत हो रहे हैं कि नहीं हो। क्योंकि मैं बता दूं आपको कि अगर किसी मज़दूर को एक राज्य से दूसरे राज्य या किसी छात्र को एक राज्य से दूसरे राज्य भेजा जाएगा तो इसमें दो राज्यों का अहम रोल होता है, दो राज्य के ट्रांसपोर्ट का अहम रोल होता है। इसलिए दोनों राज्य बातचीत करके ही ये फैसला लेंगे कि ऐसा किया जाए या नहीं किया जाए, अगर किया जाए तो किस समय पे किया जाए और क्या मतलब गाइडलाइंस होंगे। तो दोनों का ये बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ था, मुझे लगा आप लोगों के साथ SHARE कर देना चाहिए, क्योंकि जो छात्र फंसे हुए हैं उसको ले आ ले जाने की प्रक्रिया शुरू भी हो चुकी है, काफ़ी राज्य में स्टार्ट भी हो चुका है। तो देखते हैं क्या होता है, लेकिन ये बहुत ही बड़ी कदम नज़र आ रही है। तो आशा करता हूँ ये न्यूज़ आपको अच्छा लगा तो LIKE कर देना, SHARE कर देना दोस्तों भी ज़्यादा से ज़्यादा। और आपने अभी तक अगर मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE कर देना, बेल की घंटी जरूर बजा देना ताकि आपको इस तरह का न्यूज़ पहले मिल सके। तब तक के लिए आप खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।